Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपको लाठी का और एक Combination सिखाने वाला हूँ। तो फिर कैसा है Combination सीखने के लिए वीडियो को देखते रहिए। तो आज का जो Combination सिखाने वाला हूँ, यहाँ पर मैं तीन स्पिन को यूज़ करूँगा, या फिर आप कह सकते हैं Combination नंबर 9 यूज़ करने वाला हूँ। और एक ही हाथ से सारे जो टोटल कंप्लीट कॉम्बो है वो हम एक ही हाथ से स्पिन करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं करूँगा Figure 8, ठीक है, अपर अटैक और रिवर्स Figure 8, और वो भी एक ही हाथ से, ठीक है। तो आपको बेसिकली ये तीनों स्पिन पहले आपको सीख लेना है अगर आपको नहीं आते, और या फिर आप Combination नंबर 9 भी सीख सकते हो क्योंकि इस Combination का भी एक पार्ट Combination नंबर 9 है। तो कैसे यहाँ पर करना है देखिए, अगर आपने पिछला Combination देखा है Combination नंबर 10, वहाँ पर मैंने सिखाया था कि आपको हाथ को चेंज करके रिवर्स Figure 8 कैसे करना है लेफ्ट हैंड से, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको हाथ चेंज नहीं करना है, राइट हैंड से ही करना है और राइट हैंड से ही Figure 8 करते हुए आपको रिवर्स Figure 8 करना है, ठीक है। तो इसके लिए ये जो एक मतलब ट्यूटोरियल था Figure 8 से रिवर्स Figure 8 कैसे आपको बॉडी रोटेशन करना है वो आपको सीखना है। लेकिन यहाँ पर हम बॉडी रोटेशन नहीं करेंगे, सिर्फ हम पैर की मदद से हमको स्पिन करना है। तो आपको पहले ये सीक्वेंस सीखना है कि आपको Figure 8 से रिवर्स Figure 8 बस पैर को रोटेट करते हुए या फिर पैर को कैसे आपको यूज़ करना है रिवर्स Figure 8 करने के लिए। पहले ध्यान से देखिए, जब Figure 8 करेंगे हम नॉर्मली बॉडी रोटेशन में क्या करते हैं कि जिस हाथ से हम घुमाते हैं, मतलब जिस साइड के हाथ से हम घुमाते हैं उस साइड के पैर को हमको स्टॉप रखना पड़ता है और दूसरे साइड के पैर को हम रोटेट कर देते हैं। तो कैसे होता है वो नॉर्मली इस तरह होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमको क्या करना है, हमको बॉडी रोटेशन नहीं करना है, हमारा लेफ्ट लेग इधर ही रहेगा, राइट लेग को क्या करना है सामने की तरफ इस तरह रोटेट करके इस तरह रखना है जब हम राइट हैंड से रिवर्स Figure 8 करेंगे। तो कैसे आपको ये कुछ बार प्रैक्टिस करना देखिए, Figure 8 हुआ, जब ये मेरा सामने वाला लाइन क्रॉस कर गया इधर, मतलब अभी रिवर्स Figure 8 स्टार्ट होने वाला है, तो मुझे राइट पैर को जिस हाथ से मैं घुमा रहा हूँ उस साइड के पैर को मुझे सामने की तरफ रख के थोड़ा सा रोटेट करना है और रिवर्स Figure 8। क्लियर? फिर से देखिए, Figure 8 सामने से क्रॉस किया, पैर सामने और रोटेट, सिर्फ सामने रखना नहीं है, रोटेट करना है ताकि आप इजीली इधर घूम जाओ, घूम सको, ठीक है। तो रिवर्स Figure 8, जब आप फिर से Figure 8 में आएंगे तो आपको पैर को बैक कर लेना है, देन Figure 8, ओके। तो कैसे होगा देखिए, धीरे धीरे Figure 8 रिवर्स Figure 8, फिर आपको पैर को ऐसे बैक कर लेना है, ठीक है। जब आप मतलब रिवर्स Figure 8 से जब भी Figure 8 में आने वाला है तभी आपको पैर को भी बैक कर लेना है। अगर आप इस साइड से देखोगे, देखिए ये Figure 8 हो रहा है, ठीक है। जब हम रिवर्स Figure 8 में जाएंगे तो पैर मेरे सामने की तरफ है, मेरा सामने अभी इधर है तो मेरा सामने की तरफ जाएगा लेकिन रोटेट हो जाएगा इस तरह से, ठीक है, ताकि मैं इधर घूम सकूँ ईजिली, ठीक है। फिर से देखिए Figure 8, जब ये सामने से क्रॉस करने वाला है, सामने का लाइन, जब भी मतलब जबकि जब भी रिवर्स Figure 8 स्टार्ट होने वाला है एक्चुअली, तो तभी हमको पैर को ऐसे बाहर की तरफ लेके रिवर्स Figure 8 स्पिन कर लेना है। जब रिवर्स Figure 8 से हम Figure 8 में आएंगे तब हमको पैर को बैक करके फिर से Figure 8, ठीक है। फिर से एक बार देखिए इधर से Figure 8, Figure eight से जब भी सामने आएगा हमको पैर को सामने की तरफ आगे करके रोटेट करना है और रिवर्स Figure 8, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, आप जब Figure 8 से जब ये मिडिल लाइन क्रॉस नहीं होगा, ठीक है, उससे पहले आपको पैर को रोटेट नहीं करना है। अब अगर आप पहले ही पैर को रोटेट कर देंगे तो पैर में आके लगेगा लाठी, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो जब भी ये मिडिल लाइन क्रॉस हो जाएगा, मतलब अभी नीचे वाला हिस्सा ऊपर उठने वाला है, तभी आपको कर लेना है ताकि आपके पैर में टच ना हो लाठी, ठीक है। ये देखिए, ये स्पिन को आप, इस स्पिन को आपको कुछ बार प्रैक्टिस कर लेना है। Figure 8 से रिवर्स Figure 8, वो भी पैर को सामने की तरफ ले जाके रोटेट करते हुए, ठीक है। आपको बॉडी रोटेशन प्रॉपर पूरा नहीं करना है, ठीक है। तो ये आपको कुछ बार प्रैक्टिस कर लेना। जब आपको ये आ जाएगा देन आप इसके साथ रिवर्स मतलब Combination नंबर 9 को आप ऐड कर लीजिए, तो इजीली कंप्लीट स्पिन बन जाएगा। तो कैसे होगा, Figure 8 पीछे का स्पिन सामने आया इस तरह, ठीक है। तो Combination नंबर 9 ये है, ये है Combination नंबर 9। तो इसके साथ हम जब Figure 8 कर रहे हैं, उसके मतलब इस वीडियो में पहले जो मैंने सिखाया उसके साथ हमको ऐड करना है इस, इस तरह से। तो ये upper attack, Figure 8, reverse Figure 8, reverse Figure 8, upper attack, Figure 8, reverse Figure 8, Figure 8, upper attack, Figure 8, reverse Figure 8, इस तरह से, ठीक है। अगर आप थोड़ा सामने से देखोगे तो देखिए Figure 8 होगा, ये अपर अटैक बना, सामने Figure 8 आएगा, देन हमको रिवर्स Figure 8 कंप्लीट करना है, फिर Figure 8 अपर अटैक, ठीक है। तो अगर हम हमसे थोड़ा स्पीड से करते हैं तो कैसे होगा, देखिए Figure 8, आपको पैर को रोटेशन करना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इस तरह से कंप्लीट स्पिन होने वाला है, ओके। तो फ्रेंड्स आज के लिए यही वीडियो था। अगर आप इस वीडियो से सीख पाए हो इस लाठी के कॉम्बिनेशन को, देन वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो देन चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और आप लोगों से मैं फिर मिलूंगा मेरे अगले एक वीडियो के लेसन में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।